दोस्तों Google Photos के बारे में जानते होंगे, जब भी हम मोबाइल से अपनी कोई भी फोटो कैप्चर करते हैं तो आपने जो जीमेल आईडी वहाँ पर सेट की हुई होती है अपनी प्ले स्टोर वगैरह में और गूगल में भी जो आपने जीमेल आईडी डाली हुई है, तो वो फोटो आपकी ऑटोमेटिक गूगल में सेव होती जाती है, जिसका नाम है Google Photos. Google Photos का आप गूगल पे सर्च करेंगे तो वहाँ पर आपकी फोटो सभी नजर आ जाएंगी। तो इससे हमें एक बेनिफिट ये भी रहता है, जैसे गलती से हमारे फोन में से कोई भी फोटो डिलीट हो जाती है तो Google Photos में जाकर आप उस फोटो को आसानी से रिकवर कर सकते हैं। लेकिन आज की वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ कि अगर आप Google Photos में मतलब फोटो सेव नहीं करते हैं, वैसे ऑटोमेटिक सेव होती जाती है, तो आपकी मेमोरी काफी ज्यादा बढ़ती जाती है। आपको फोटो सेव करने के लिए वहां पर जगह नहीं मिल रही है, आपकी मेमोरी फुल हो गई है। तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप Google Photos में से Photo Delete Kaise Kare सकते हैं। आपको फोटो को देखना वगैरह कुछ यूज करना भी नहीं आता है, तो कंप्लीट आपको आज की वीडियो में बताने वाला हूं और उसको डिलीट कैसे करेंगे वो सब भी आपको बताने वाला हूं। बस वीडियो को एंड तक देख लेना और चैनल पर नहीं तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर देना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर और आपको दिखाता हूँ गूगल में फोटोज को कैसे देखते हैं और कैसे उसको डिलीट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप मोबाइल फोन की स्क्रीन देख सकते हैं सामने। सभी के मोबाइल में वैसे एक मतलब एक एप्लीकेशन होता है जिसका नाम है फोटोज। ये वाला जो आइकन होता है ये Google Photos का है। वैसे गैलरी वगैरह तो सभी के फ़ोन में आती है एप्लीकेशन जो, जिसमें आप फोटो वगैरह देखते हैं। तो यहाँ पर वो फोटोज होती है जो सेव होती जाती है। मेरे फ़ोन में जैसे ये फोटो सेव है ऑटोमेटिक, ये खुद ही सेव होती जाती है। आपके मोबाइल में आपने जीमेल आईडी डाली होगी, उस जीमेल आईडी में जब आप ओपन करेंगे तो वहाँ पर आपकी फ़ोटो सभी सेव हो जाएगी। तो यहाँ पर एक इसका डिलीट करने का तरीका है, जैसे इन फोटो को सेलेक्ट किया, इस पर टैप करके रखा, यहाँ पर ये डिलीट पर क्लिक किया तो ये मूव टू बिन लिखा आ रहा है, आपके मूव टू ट्रैश वगैरह और कुछ लिखा आएगा, इस पर क्लिक कर देना। यहाँ पर ये फोटो चली जाती है आपकी डस्ट मतलब बिन में या फिर ट्रैश में, जहाँ पर आपको फोल्डर मिलेगा जो भी। तो ऊपर थ्री लाइन्स पर क्लिक करके आपको यहाँ पर बिन का या फिर ट्रैश का ऑप्शन मिल जाएगा फोल्डर, उसमें क्लिक करके आप इन फोटोज को यहाँ से भी डिलीट कर सकते हैं। वैसे इसका टाइम होता है, यहाँ पर मेरे मोबाइल में शो हो रहा है कि साठ दिन के अंदर अंदर ये फोटो यहाँ से परमानेंट डिलीट हो जाएगी। लेकिन फिर भी अगर आपको आप इसको आज ही डिलीट करना चाहते हैं तो इन तीनों को सेलेक्ट करके डिलीट पर क्लिक कर देना। रिस्टोर करना चाहे तो रिस्टोर का ऑप्शन भी आ रहा है, रिस्टोर करके वापस आपकी फोटो आ जाएंगी। डिलीट पर क्लिक करके डिलीट परमानेंटली पर क्लिक करके आपकी फोटो ऐसे डिलीट हो गई है गूगल में से। अब आपको दूसरा तरीका बताता हूँ क्रोम ब्राउजर में, जहाँ पर आप अपने कंप्यूटर वगैरह लैपटॉप में ओपन कर सकते हैं इसको। तो यहाँ पर क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है। क्रोम ब्राउजर को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है Google Photos. Google Photos में सर्च कर लेता हूँ Google Photos. यहाँ पर सर्च करने के बाद आपकी जो भी जीमेल आईडी यहाँ पर लॉगिन है, जो जीमेल आईडी आपने सेट की हुई है उस जीमेल आईडी की फोटोज ही यहाँ पर शो होगी। जरूरी नहीं आपकी, हो सकता है आपने कोई दूसरी जीमेल आईडी वहाँ पर डाली हो और आप दूसरी जीमेल आईडी को क्रोम ब्राउजर में ओपन करें तो आपको फोटोज नजर नहीं आएंगी। यहाँ पर Google Photos पर आपको क्लिक कर देना है। ये एक तरह से वेबसाइट ओपन होगी यहाँ पर, और गेट Google Photos पर फिर से क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपकी सभी फोटोज यहाँ पर आ जाएगी, जो भी आप फोन से खींचते हैं वो ऑटोमेटिक यहाँ पर सेव हो जाती है। तो गेट Google Photos पर क्लिक करने के बाद मेरा एप्लीकेशन ही ओपन हो रहा है, क्योंकि मेरे मोबाइल में एप्लीकेशन। अगर आप कंप्यूटर में ओपन करेंगे तो यहाँ पर गेट Google Photos पर क्लिक करते हैं, जैसे इसको डेस्कटॉप साइट पर ओपन कर लेता हूँ मैं इसको।
डेस्कटॉप साइट पर क्लिक किया और get go to Google Photos पर क्लिक करते हैं। गो टू Google Photos पर क्लिक करने के बाद आपकी क्रोम ब्राउजर में ही फोटो जहाँ आप पर आपकी ओपन हो जाएगी। अगर आप कंप्यूटर लैपटॉप को यूज कर रहे हैं तब तो आपको इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। जो भी फोटोज वगैरह है आपकी यहाँ पर इस तरह से शो हो जाएगी, सभी फोटोज आपके यहाँ पर शो हो जाएगी। तो यहाँ पर अगर आपको इन फोटोज को डिलीट करना है तो इसको जूम करके मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आपको टिक मार्क का ऑप्शन दिखेगा, राइट टिक मार्क का, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर ये फोटो आपकी सेलेक्ट होना स्टार्ट हो गई है। अब आप जैसे इन फोटो को सभी सेलेक्ट हो गई है, वैसे इस डेट की सभी फोटो यहाँ पर सेलेक्ट हो गई है। आप इनको एक एक करके अनसेलेक्ट करना चाहे तो अनसेलेक्ट कर लेना। जैसे ये वाली सेलेक्ट हो गई है दो तीन, अब बाकी आप सेलेक्ट करना चाहे तो यहाँ पर सभी में आपको एक गोल सर्कल दिखेगा, इसमें क्लिक करके इनको सेलेक्ट करते जाना, सेलेक्ट करते जाना है, सेलेक्ट करते जाना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको ऊपर डिलीट का आइकन दिख जाएगा, यहाँ पर ये वाला कॉर्नर में डिलीट के आइकन पर क्लिक करके ये फोटो यहाँ पर से आपकी परमानेंटली डिलीट हो जाएगी। और गूगल एप्लीकेशन में जब आप जाकर देखेंगे तो वहाँ पर ही आपको फोटो नहीं दिखेगी। ये आप कंप्यूटर में भी ओपन कर सकते हैं, बस जीमेल आईडी आपको वही लॉगिन करके रखनी है जो जीमेल आईडी आपके यहाँ पर, मतलब जिस फोटो जिस जीमेल आईडी में आपकी फोटोज सेव है। आप सभी जीमेल आईडी को एक एक करके लॉगिन करके चेक कर लेना गूगल में जाकर कौन सी गूगल जीमेल आईडी में आपकी फोटोज वगैरह सेव है, क्योंकि हो सकता है आपको नहीं पता हो। और इन Google Photos में जब आप चेक करेंगे सभी जीमेल आईडी में जाके तो आपको वो फोटोज भी मिलेंगी जो आपने कभी कितने ही सालों पहले कैप्चर की थी और आपको खुद को याद नहीं है कि ये फोटो मेरे मोबाइल में कैसे सेव है अभी तक। तो सभी को आप चेक कर सकते हैं, डिलीट करना चाहें डिलीट कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा ऐसी छुपी हुई फोटोज मिलती है जो हमने कभी बहुत टाइम पहले देखी थी और अचानक वो हमारे सामने आ जाएगी, क्योंकि हमें नहीं पता वो हमारे हमने फ़ोन में से तो डिलीट कर दी, लेकिन यहाँ पर वो सेव रहती है। तो उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा Google Photos को आप कैसे देख सकते हैं और कैसे उसको डिलीट कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल पर नए तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।